Vande Mataram. My dear students, आज का हमारा सब्जेक्ट है इंग्लिश और इंग्लिश के इसके पहले वाले वीडियोस में हमने चैप्टर टू स्टार्ट किया था और चैप्टर टू की एक्टिविटी और चैप्टर टू का क्या देखा था, एक्सरसाइज देखा था बच्चों। तो हम आज की वीडियो में ग्रामर करने वाले हैं। तो बच्चों स्टार्ट करें। Language in use. Noun is the name of any person, place, animal or thing. Noun क्या होता है बच्चों? नाउन नाउन होता है किसी भी पर्सन का नेम, प्लेस का नेम, एनिमल का नेम, थिंग का नेम, ये सभी के जो नेम होते हैं उसको नाउन बोला जाता है। यहाँ पर थोड़े से एग्जाम्पल दिए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल राम जो एक पर्सन का नेम है, इंडिया जो प्लेस का नेम है, कैट जो एनिमल का नेम है, बुक जो थिंग का नेम है, है ना बच्चों? तो ये सभी को क्या बोला जाता है बच्चों? ये सभी को बोला जाता है नाउन। क्या बोला जाता है? नाउन। तो यहाँ पर अभी एक बॉक्स दिख रहा है आपको, Write two examples of each noun. अभी यहाँ पर हमें टू एग्जाम्पल लिखने हैं सभी नाउन के। हमारे नाउन कौन कौन से हैं? Person noun, place noun, animals noun and thing noun. तो अभी पर्सन के हमारे हमें यहाँ पर टू नेम्स लिखने हैं, कोई भी पर्सन के, कोई भी पर्सन चलेगा। तो चलो लिखते हैं बच्चों। पर्सन नेम, तो पर्सन यानी आपका भी नाम लिख सकते हैं, मेरा भी नाम लिख सकते हैं और, और किसी भी पर्सन का नेम हो उसका नाम हम लिख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं लिखती हूँ नेहा, नेहा एंड यहाँ पर दूसरे वाले में लिखती हूँ मानव, मानव लिख लेती हूँ, मानव, मानव, मानव हुआ। ये दो हुए पर्सन के नेम। अभी प्लेस के नेम देखें। प्लेस तो पहले प्लेस, हम कौन सी प्लेस में रहते हैं? हम रहते हैं कामरेज में, तो हम यहाँ पर कामरेज दिखेंगे, कामरेज, कामरेज। और कोई भी प्लेस हम लिख सकते हैं। मुंबई भी एक प्लेस है तो हम मुंबई लिख सकते हैं, हम मुंबई भी लिख सकते हैं इस तरीके से। अभी एनिमल के नेम लिखने हैं, किसके नेम लिखने हैं? एनिमल के नेम लिखने हैं। तो चलो बच्चों लिखते हैं एनिमल के नेम। तो एनिमल के नेम लिखते हैं सबसे पहले काव, कोई भी एनिमल के नेम आप लिख सकते हो, ऐसा नहीं है कि टीचर जो लिखे वो ही लिखना है, आपको जो भी एनिमल के नेम आता है, आते हैं वो आप लिखना। काव, लायन। अभी लिखने हैं थिंग, थिंग के नेम, यानी कि आपके घर पे कोई भी थिंग पड़ी हो या कुछ भी, कोई भी थिंग्स के नेम आप लिख सकते हो, जैसे कि chair, sofa, table, black board, कोई भी थिंग, किचन पे थिंग पड़ी हु-, हुई हो, जैसे कि कोई भी बर्तन हो, स्पून, आप कुछ भी लिख सकते हो, डिश। तो यहाँ पर हम कोई भी टू थिंग्स के नेम लिखते हैं तो लिखते हैं टेबल, टेबल और दूसरा लिखते हैं चेयर, इस तरीके से। तो ये हुए हमारे नाउन्स। क्या हुए? नाउन्स। चलो अभी नेक्स्ट देखते हैं कि क्या है नाउन्स। सभी को समझ में आया ना बच्चों? यस। चलो अभी नेक्स्ट देखते हैं कैपिटलाइजेशन ऑफ नाउन्स। अभी नाउन्स तो हमने देखे, लेकिन नाउन्स में हमें कौन से वर्ड्स है वो कैपिटल लेटर में लिखने हैं, कैपिटल लेटर से स्टार्ट करने हैं, वो हम देखते हैं। कैपिटलाइजेशन ऑफ नेम्स मतलब सबसे पहले तो किसी भी पर्सन का नेम हो तो वो क्या करना चाहिए, कैपिटल लेटर में लिखना चाहिए। स्टार्ट किससे करना चाहिए, कैपिटल लेटर से स्टार्ट करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मीना, देखो यहाँ पर एम जो है वो कैपिटल में लिखा हुआ है। ओनली फर्स्ट जो लेटर है, जो सबसे पहला अल्फ़ाबेट होता है वो कैपिटल में लिखना होता है। यहाँ पर देखो एम जो है वो कैपिटल में लिखा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल मीना, सीना, देखो एस यहाँ पर कैपिटल में है, है कि नहीं। हीना, यानी कि जो पर्सन के नेम होते हैं वो हमेशा कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट होते हैं। अभी नेक्स्ट देखें कैपिटलाइजेशन ऑफ नेम्स होता है और दूसरा होता है कैपिटलाइजेशन, वेट बच्चों थोड़ा सा सेट कर लेते हैं। तो दूसरा होता है capitalisation of schools, office and monuments. Capitalisation of school, school के नेम होते हैं वो कैपिटल लेटर में होने चाहिए, ऑफिस के नेम होते हैं वो कैपिटल में स्टार्ट होने चाहिए, माउंटमेंट के होते हैं वो कैपिटल से स्टार्ट होने चाहिए। स्कूल्स के नेम होते हैं वो कैपिटल से स्टार्ट होने चाहिए, ऑफिस के नेम होते हुए कैपिटल से स्टार्ट होते हैं, माउंटमेंट के नेम होते हैं वो भी कैपिटल से स्टार्ट होते हैं। यहाँ पर थोड़े से एग्जाम्पल दिए हैं, देखते हैं। तो एबीसी पब्लिक स्कूल, देखो यहाँ पर कैपिटल लेटर है, देखो एबीसी, पी भी कैपिटल में है, एस भी कैपिटल में है, है ना। अभी नेक्स्ट देखते हैं तो इंपीरियल प्राइवेट लिमिटेड, ये जो कंपनी का नेम है, देखो आई कैपिटल में, पी कैपिटल में, एल कैपिटल में। ताजमहल, देखो ताज का टी भी कैपिटल में, एम भी कैपिटल में। तो इस तरीके से ये सारे के सारे वर्ड्स जो फर्स्ट लेटर होते हैं वो कैपिटल में आने चाहिए।
कौन से नेम? पहले तो नेम्स जो पर्सन के नेम होते हैं वो, फिर स्कूल्स के नेम, स्कूल्स के नेम, ऑफिस के नेम, फिर माउंटमेंट के नेम, ये सारे के सारे फर्स्ट जो अल्फ़ाबेट है वो कैपिटल में आने चाहिए। चलो अभी यहाँ पर हमें जो बॉक्स दिया गया है वो हम फिल करते हैं। अभी यहाँ पर क्या बोला गया है? Write two names of each noun. अभी यहाँ पर हमें टू टू नेम्स लिखने हैं सारे नाउन के। और यहाँ पर हमें क्या करना होगा? हमें यहाँ पर फर्स्ट जो अल्फ़ाबेट है वो कैपिटल में ही आना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर स्कूल का नेम दिया गया है तो सबसे पहले हमारी स्कूल का ही नाम लिखते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। चलो लिखे, चलो स्टार्ट करते हैं। हमारी स्कूल का नाम है Wisdom International School. तो यहाँ पर हम लिखते हैं, यहाँ पर जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट है वो इस तरीके से कैपिटल में आ जाएगा, विजडम। फिर आएगा international, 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 Wisdom International School, Wisdom International School. Yes, यहाँ पर देखो कैपिटल में डब्ल्यू आया, आई आया, एस आया, ये सब कुछ कैपिटल में आना चाहिए। अभी देखो नेक्स्ट, अभी यहाँ पर दूसरी स्कूल का नेम लिखना है तो हम लिख लेते हैं A B C public school, A B C public school, इस तरीके से। यस, यहाँ पर भी ए बी सी पी देखो कैपिटल में आया, एस कैपिटल में आया, आया ना। अभी ऑफिस का नाम लिखना है तो हम ऑफिस में कोई भी नाम लिख सकते हैं। तो पहले हम लिखते हैं Reliance Industries Limited, Reliance, Reliance, Reliance Industries, Industries Limited. इस तरीके से कैपिटल लेटर में देखो सारे वर्ड्स आए ना, फर्स्ट वाले, फर्स्ट वाले लेटर कैपिटल में आए ना। अभी दूसरा लिखते हैं वोडाफोन। आपको जो भी लगता, जो भी कम ऑफिस का नेम आपको पता है वो आप लिख सकते हैं। दूसरा हम लिख लेते हैं वोडाफोन। माउंटमेंट, अभी क्या लिखना है? माउंटमेंट, जो फेमस जो प्ले प्लेस है वो हम लिख सकते हैं। फे, फेमस जो माउंटमेंट है ताजमहल, जैसे कि ताजमहल हमने एग्जांपल देखा, तो हम सबसे पहले लिखते हैं इंडिया गेट। क्या लिखते हैं? India Gate, India Gate, India Gate. अभी दूसरा लिखते हैं कुतुब मीनार, कुतुब मीनार, कुतुब मीनार। ये दो माउंटमेंट हुआ। क्या हुआ? माउंटमेंट। ओके, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ज़रा वो देखें बच्चों। C, complete the sentence with correct form of the noun. तो बच्चों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स है और हमें ब्लैंक्स फिल करनी है। यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें से करेक्ट आंसर हमें ढूंढना है और लिखना है। तो बच्चों अभी स्टार्ट करें। My father's birthday fall in blanks. जो अभी मंथ होता है ना बच्चों, मंथ वो हमेशा कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट होता है। तो बच्चों यहाँ पर correct answer A U G U S T, जो ए जो कैपिटल से स्टार्ट होता है वो लिखे, या जो स्मॉल लेटर से स्टार्ट होता है वो लिखे। कैपिटल से स्टार्ट होता है वो लिखेंगे, कौन सा कैपिटल से स्टार्ट होता है वो लिखेंगे। My father's birthday falls in August, falls in August, ये वाला होगा correct answer. My father's birthday falls in August. Number two, blank is a big city. Capital वाला दिल्ली लिखे या फिर स्मॉल लेटर वाला दिल्ली लिखे। तो प्लेस का नेम आता है कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है, तो हम ये वाला लिखेंगे। तो ये वाला लिखते हैं Delhi. Number three, can we play with the blank? Can we play with the blank? ये वाला स्मॉल लेटर वाला पपी लिखेंगे या बिग लेटर वाला पपी लिखेंगे? तो बच्चों जो एनिमल्स के जो नेम होते हैं वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट नहीं होते, तो हम स्मॉल लेटर से जो स्टार्ट होता है वो हम लिखेंगे। P U double P Y puppy, P U double P Y puppy. Okay, चलो नेक्स्ट पे आते हैं। My dog's name is blank. My dog name is blank. तो जो डॉग का नेम है वो क्या कैपिटल लेटर से आएगा या स्मॉल लेटर से? डॉग का नेम है, कोई भी नेम हो, हमें कैपिटल लेटर से ही लिखना है, तो हम ये वाला लिखेंगे T O double M Y Tommy. My dog's name is Tommy. Number five, Pooja and blank are going to school. तो जो नेहा लिखा हुआ है वो स्मॉल लेटर से स्टार्ट करेंगे या कैपिटल लेटर से? कैपिटल लेटर से। नेम हमेशा कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट होता है, तो हम यहाँ पर ये लिखेंगे बच्चों। तो लिखते हैं नेहा।
N E H A Neha. तो बच्चों, यहाँ पर हमारा ग्रामर सेक्शन कंप्लीट होता है। बाकी का हम अगली वीडियो में देखेंगे।